नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि भारतीय मूल के Rishi Sunak को बड़े अंतर से हराकर Liz Truss अब Britain की प्रधानमंत्री बन चुकी हैं। लेकिन इन सब के बीच में भारत में arvind kejriwal और arvind kejriwal का दिल्ली मॉडल लगातार सोशल मीडिया पर ट्रोल होता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल arvind kejriwal ने फ्री बिजली का वादा करके अपनी सरकार बनाई दिल्ली में और इसी वादे के साथ उन्होंने सरकार पंजाब में भी बनाई। लेकिन देखने को मिला कि विधानसभा चुनाव 2022 के दौरान उन्होंने उत्तराखंड में भी यही वादा किया था, लेकिन उत्तराखंड की जनता ने इसे सीधे तौर पर नकार दिया था। लेकिन इन सब के बीच में देखने को मिला कि Britain में भी जब कंजर्वेटिव पार्टी के दोनों ये जो लोग थे वो चुनाव लड़ रहे थे प्रधानमंत्री पद के लिए, Rishi Sunak और इसी के साथ ही Liz Truss, तो Rishi Sunak ने ये वादा किया था Britain की जनता से कि अगर वो प्रधानमंत्री बनते हैं तो वो बिजली में कटौती करेंगे और इसको लेकर के एक आर्टिकल भी भारत के विभिन्न वेबसाइट पर भी छपा था, विभिन्न समाचार एजेंसीज ने इसको लेकर के आर्टिकल भी छापा था और इसी में से एक आर्टिकल को उठा करके arvind kejriwal ने अपने ट्वीट पर शेयर करते हुए खुद की तारीफ की, खुद का बखान करते हुए लिखा कि आज दुनिया भर में केजरीवाल मॉडल की तारीफ की जा रही है, केजरीवाल मॉडल को अपनाया जा रहा है। लेकिन इसके बाद धीरे-धीरे देखने को मिला कि लगातार कई राउंड्स में ये इलेक्शन हुए और आखिरी के राउंड में Rishi Sunak को करारी हार का सामना करना पड़ा और Liz Truss Britain की प्रधानमंत्री बन गई। और इसी के साथ ही लोगों ने सोशल मीडिया पर arvind kejriwal को ट्रोल करना शुरू कर दिया और कहा कि अब जब Rishi Sunak हार गए हैं तब arvind kejriwal कोई ट्वीट क्यों नहीं कर रहे। इसी के साथ ही लोगों ने ये कहा कि अगर Rishi Sunak इस तरीके का मॉडल Britain पर अप्लाई नहीं करते तो वो शायद ये चुनाव जीत सकते थे। इसी के साथ ही जहां arvind kejriwal ने ये ट्वीट किया था कि आज दुनिया भर के लोग केजरीवाल मॉडल को अपना रहे हैं, उसकी तारीफ कर रहे हैं, तो लोगों ने सीधे तौर पर कहा कि ऋषि सुनक की हार बताती है कि केजरीवाल मॉडल बुरी तरीके से फ्लॉप है, केजरीवाल मॉडल की वजह से ही Rishi Sunak को हार का सामना करना पड़ा। आपको बता दें कि भारतीय मूल के Rishi Sunak को बड़े अंतर से हराकर Liz Truss ने प्रधानमंत्री पद का चुनाव जीत लिया है। ट्रस Britain की तीसरी महिला प्रधानमंत्री बन गई हैं। वहीं आखिरी चरण तक रेस में आगे चल रहे Rishi Sunak 21,000 से ज्यादा वोटों के अंतर से हार गए हैं।
आखिरी राउंड के बारे में सर्वे में भी यही बातें सामने आ रही है। लिज ट्रस बढ़त बनाने वाली दिखती रही हैं। हालांकि सोचने वाली बात यह है कि पहले पांच राउंड में आगे रहने वाले ऋषि सुनक आखिर फाइनल राउंड में मात कैसे खा गए। इसके पीछे बड़ी संख्या में लोग यही कह रहे हैं कि जो उन्होंने वादा किया था कि वो Britain की जनता के जो बिजली बिल है उनमें कटौती करेंगे, तो ये चीजें शायद Britain के लोगों के समझ से परे थी और उनको ये वादा पसंद नहीं आया, जिसकी वजह से उन्हें हार का सामना करना पड़ा। आपको बता दें कि Britain में प्रधानमंत्री पद की रेस में कंजर्वेटिव पार्टी के दोनों उम्मीदवार Rishi Sunak और लिज ट्रस के बीच कड़ी टक्कर देखने को मिली। इस दौरान कई मुद्दों पर लिज ट्रस और Rishi Sunak के बीच विभाजन की गहरी रेखा खींच दी गई, जैसे कि लिज ट्रस का कर कटौती का वादा, तो वहीं Rishi Sunak का मानना था कि इससे सिर्फ अमीर लोगों को ही फायदा पहुंचेगा। हालांकि ऋषि भी पीएम पद की रेस में लिज से पीछे चल रहे थे, लेकिन वे चुनावी वादों में मास्टर स्ट्रोक खेलकर ट्रस को पछाड़ने का मूड बना चुके थे। वे दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal का मॉडल लंदन में भी अप्लाई करना चाहा और Kejriwal की तरह बिजली बिल में लोगों को राहत देने का Britain के लोगों से वादा कर दिया, लेकिन Rishi Sunak को इसका कोई फायदा नहीं पहुंचा और वो प्रधानमंत्री पद का चुनाव हार गए। आपको बता दें कि Britain में Rishi Sunak ने Britain की जनता से वादा किया कि अगर वे पीएम बनते हैं तो घरों के बिजली बिल पर करीब 200 पाउंड की वो कटौती करेंगे, लेकिन Britain की जनता को ये रास नहीं आया और इसी के साथ ही उन्होंने अपने प्रधानमंत्री के रूप में Liz Truss को चुना। आपको बता दें कि जहां arvind kejriwal ने दिल्ली में यह वादा किया था, तो दिल्ली में ये उन्होंने पहली बार वादा किया था, लोगों को ये वादा आकर्षक लगा, लुभावना लगा और वो दिल्ली के चुनाव में जीत गए। लेकिन यही वादा वो पंजाब में भी करते हुए नजर आए थे, उत्तराखंड में भी किया और इसी के साथ ही उन्होंने यूपी में भी यही वादा किया था, लेकिन उत्तराखंड और यूपी की जनता ने उन्हें सीधे तौर पर नकार दिया। अगर हम यूपी उत्तराखंड की बात करें तो सीधे तौर पर aam aadmi party की जमानत तक जब्त हो गई थी, यानी कि एक भी कैंडिडेट उनका चुनाव यूपी में नहीं जीता। इसी की बदौलत देखने को मिला कि अब लोग जम करके सोशल मीडिया पर arvind kejriwal को ट्रोल करते हुए नजर आ रहे हैं और इसी के साथ ही लोग ये भी कह रहे हैं कि Britain की जनता दिल्ली की जनता की जैसी मूर्ख नहीं है, वो इस तरीके का कोई भी लुभावने वादों के चक्कर में नहीं आ पाएगी, जिसकी वजह से अब केजरीवाल मॉडल की हार देखने को मिली। वहीं कुछ लोगों ने ये भी कहा कि ये Rishi Sunak की हार नहीं बल्कि केजरीवाल मॉडल की हार है, क्योंकि देखने को मिला था कि जब उन्होंने सीधे तौर पर Rishi Sunak ने प्रधानमंत्री पद की दावेदारी के दौरान कहा था कि वो 200 पाउंड की कटौती आम बिजली के बिलों की दरों में करेंगे, तो इसको लेकर के उन्होंने हालांकि ये चीजें नहीं कही थी कि arvind kejriwal का मॉडल है या दिल्ली का मॉडल है, लेकिन arvind kejriwal इसका क्रेडिट लेते हुए दिखाई दिए थे और उन्होंने ट्वीट करके ये बताने की कोशिश की थी कि जिस तरीके से उन्होंने दिल्ली में लोगों को फ्री बिजली देने का वादा किया था और फ्री बिजली दे रहे हैं, तो इसी तरीके का चीज अब दुनिया के और भी लोग अपना रहे हैं और अपने चुनावी वादे भी इसी तरीके का कर रहे हैं। और ये क्रेडिट उन्होंने खुद को देते हुए खुद ही के Twitter अकाउंट पर ये ट्वीट किया। अब इसको लेकर के लोग जम करके सोशल मीडिया पर arvind kejriwal को ट्रोल कर रहे हैं, उनके दिल्ली मॉडल को भी ट्रोल करते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि ये पहला वाकया नहीं है जब arvind kejriwal को इस तरीके से सोशल मीडिया पर ट्रोल किया जा रहा है। इससे पहले भी उनके शिक्षा मॉडल को लेकर भी लोगों ने ट्रोल किया है, मोहल्ला क्लिनिक को भी लेकर लेकर के लोगों ने ट्रोल किया है और कई तस्वीरें दिखाई हैं मोहल्ला क्लिनिक की कि आखिर कैसे मोहल्ला क्लिनिक की जो हालात हैं वो इस वक्त दिखाई देते हैं। इसी के साथ ही शिक्षा मॉडल पर भी लोगों ने बोला है कि जहां स्कूल बनवाने के नाम पर, रूम बनवाने के नाम पर कितने लाखों रुपए की धांधली की गई है aam aadmi party के द्वारा। और इसी के साथ ही ये भी लोगों ने शेयर किया है कि कैसे बच्चे पेड़ की छांव में पढ़ने को मजबूर है, टीन के शेड में पढ़ने को मजबूर हैं और इसको arvind kejriwal दिल्ली का बेस्ट शिक्षा मॉडल बताते हैं। इसी के साथ ही देखने को मिला था कि जब पिछले दिनों मनीष सिसोदिया, जो कि उनके बेस्ट शिक्षा मंत्री हैं, उनके घर पर सीबीआई की रेड पड़ी थी, तो ये रेड दरअसल नई आबकारी नीति को लेकर के थी, लेकिन इसमें जवाब देने की बजाय वो बार-बार मनीष सिसोदिया की तारीफ कर रहे थे और इसी के साथ ही उन्हें बेस्ट शिक्षा मंत्री बता रहे थे और ये कह रहे थे कि वो दिल्ली ही नहीं, इस देश के क्या बल्कि पूरी दुनिया के बेस्ट शिक्षा मंत्री हैं। लेकिन अगर हकीकत देखें तो हकीकत बिल्कुल ही अलग है। स्कूल में किस तरीके से बच्चे पढ़ते हैं, दिल्ली के दिल्ली के सरकारी स्कूलों की क्या हालात है, ये भी लोगों के सामने है। इसी तरीके से देखने को मिला था कि पिछले दिनों जो सैनिक स्कूल का उद्घाटन arvind kejriwal के द्वारा किया गया था, तो इस पर भी लोगों ने उन्हें ट्रोल किया था और उस स्कूल की पुरानी तस्वीर और नई तस्वीर दोनों साथ में शेयर कर बताया था कि ये वही पुराना स्कूल है, बॉयज सेकेंडरी स्कूल, जिसको कि रिनोवेट करवाया गया, पेंटिंग करवाई गई, बोर्ड लगवाया गया और अब arvind kejriwal कह रहे हैं कि ये स्कूल उनके द्वारा ओपन किया गया है और उनके द्वारा उद्घाटन किया गया है। और जिस तरीके से बिजली की कटौती को लेकर के बात करते हैं तो ये भी दिखा कि कैसे Britain के लोगों ने इसे सीधे तौर पर नकार दिया, जिसकी वजह से Rishi Sunak की हार हुई।
और अब लोग सोशल मीडिया पर arvind kejriwal को ट्रोल कर रहे हैं। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।